Hi guys, welcome back to our channel, जो कि एक ऑटोमोबाइल टेक्नोलॉजी से रिलेटेड है और आपको टेक्नोलॉजी के बारे में ही हमेशा से जानकारी देता रहा है। हमारी कोशिश यह रहती है कि हम आपको अच्छी नॉलेज दें और कोशिश यही रहती है कि जो जानकारी हम आप तक पहुंचा रहे हैं वो आपके फ़ायदेमंद के लिए हो। तो आज हम इस video में ऑटोमोबाइल दीपावली पे जो सेल बाई होंगी, जो ख़रीदी जाएंगी हमारे कस्टमर के द्वारा, भाई बहन के द्वारा या फिर हमारे मित्रों के द्वारा, तो उससे रिलेटेड हम कुछ जानकारी के ऊपर हम इस video में बात करेंगे। हर साल की तरह इस दीपावली पे भी जो है नए ऑटोमोबाइल ख़रीदे जाएंगे। कुछ दोस्त या मित्र तो अभी से प्लान बना रहे होंगे नई bike लेने का। तो हमारा जो पैसा है, हमारा जो इन्वेस्टमेंट है, वो व्यर्थ ना जाए, इसीलिए हमने ये video बनाया है। इस video को ध्यान से देखिए और समझने की कोशिश कीजिए कि क्या बताने की कोशिश की जा रही है और आप जो चीज़ प्रोडक्ट ख़रीदेंगे या फिर कभी फ्यूचर में जो इन्वेस्ट करेंगे तो क्या हम कैसे उस पर जो फैसला लें, उसी के अकॉर्डिंग इस video को तैयार किया गया है। तो ध्यान से देखिए हमारे इस video को। और एक चीज़ और, अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगेगी या आपको ये लगेगा कि video पे मेहनत की गई है, सोच समझ के कुछ ऐसा प्रस्तुत किया गया जो आपके फ़ायदे के लिए है, तो इस video को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दीपावली तो दीपावली के व्हाट्सएप को लेकर के हमने कुछ आपको समझाने की कोशिश की है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दीपावली, तो नंबर फर्स्ट डी, तो सबसे पहले है दमदार इन्वेस्ट। दमदार इन्वेस्ट में हमने उस कैटेगरी को रखा है। देखिए, जैसे कि आपको हिमालय की पहाड़ियों पे जाना है या फिर लॉन्ग ट्रिप पे जाना है, तो आप उसी हिसाब से इस पे इन्वेस्ट कीजिएगा कि हमें bike लेनी किस लिए है या फिर हम bike को चलाएंगे कहाँ पे, उसकी राइडिंग जो एक्चुअल होगी कहाँ पे, तो उस हिसाब से इस पे इन्वेस्ट करेंगे। तो पहला जो हमारा कॉल कॉलम है वो है दमदार इन्वेस्ट, जिसके अंदर हिमालयन और डोमिनार जैसी bike रहेगी। तो आप चूज कीजिए कि आपको ये bike चलानी कहाँ पे है, उसके बाद इन्वेस्ट कीजिए। उसके बाद दूसरा जो पॉइंट है वो है अर्न इन्वेस्ट। हम कुछ चीज़ इन्वेस्ट करेंगे तो उससे हमें कुछ अर्निंग भी हो, जैसे bike हमें ओला में लगानी है, ऊबर में लगाना है, रैपिडो में लगाना है, तो इस तरह की अगर हमें bike लेनी है तो ऐसे नहीं गए कोई भी bike ख़रीद ली। उसके लिए सबसे पहले हम क्या देखेंगे? mialege. क्योंकि ऐसी बाइकों के अंदर mialege ही देखी जाएगी, क्योंकि आपकी जो कमाई है, आपका जो पॉकेट है, वो mialege के ऊपर ही आ रही है। ये नहीं कि हमने ऐसी bike ले ली जिसकी mialege कम आ रही है, या फिर उसके अंदर सीटिंग नहीं है। आपने देखा होगा जैसे स्पोर्ट्स लुक की जो बाइकें होती है कुछ, उसके अंदर सीटिंग अच्छी नहीं है। जब आप उसे ओला या यूबर में या फिर रैपिडो में लगाएँगे और उसमें बैठने पे जो पैसेंजर है वो अच्छा फील नहीं कर रहा। मान लीजिए आपने स्पोर्ट्स टाइप की bike ले ली, उसकी जो सीटिंग है टू ही है मतलब कि बीच में जो है स्पोर्ट्स टाइप में जो सीट होती है वो दी गई है। और कोई वृद्ध महिला ओला या ऊबर बुक कर लेती है या रैपिडो बुक कर लेती है और आपके पास वो bike है और फिर वो बैठने में दिक्कत होगा उनको तो फिर क्या होगा? रेटिंग कम मिलेगी। तो सोच समझ कर ही इन्वेस्ट कीजिए। नंबर तीन पॉइंट क्या है? एनर्जेटिक इन्वेस्ट। एनर्जेटिक इन्वेस्ट में क्या रखा गया है? एक ऐसी bike जैसे कि आप सुबह ऑफ़िस के लिए निकलते हैं तो देखते ही आपके अंदर जो है एनर्जी आ जाए। लाइक ए pulser हो गई, अपाची हो गई। तो हम इस तरह से डिसाइड करेंगे कि हमें जो है किस तरह की bike चाहिए। एक्चुअल में इस तरह की अगर जो bike होगी वो मीडियम रेंज की होगी, ना ही ज़्यादा सस्ती होगी, ना ही ज़्यादा महँगी होगी। और जैसे ही कोई उस bike को देखता है तो फील आएगा, एक थ्रोटल फील होगा हट के अंदर और महसूस होगा, एक एनर्जी आएगी। तो उसमें हमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो ये जो bike है, ये जो ऑटोमोबाइल है, स्पेशल ज़्यादा लंबी दूरी के लिए नहीं और ज़्यादा पास दूरी के लिए नहीं, ऐसी ऑफिस वर्क के लिए या फिर किसी ऐसे काम के लिए कि ज़्यादा दूर भी ना जाना पड़े, तो आप उसमें pulser या apache ले सकते हैं। या फिर कोई ऐसी bike जो मीडियम रेंज में आपको आपके लुक और आपके कार्य के हिसाब से जो सही फिट बैठती हो। नेक्स्ट पॉइंट है P, peaceful invest. Peaceful invest में हमने कौन सी bike रखी है? पीसफुल इन्वेस्ट में low cost की, Hiighmileage और एक ऐसी bike जो हमारे और हमारे परिवार के लिए जो फिट बैठे। जैसे कि हमें ऑफिस जाना है तो ऑफिस भी जाना है रोज़, और हमारी जो ऑफिस की दूरी है वो मतलब कि ना दूर है ना पास है, मीडियम डिस्टेंस पे, मान लीजिए बीस किलोमीटर के लगभग है और रोज़ हमें अप डाउन करना है, तो हम एक ऐसी bike लेंगे जिसकी एवरेज अच्छी हो। और दूसरी बात, उसके अंदर सीटिंग जो है वो अच्छी हो। मान लीजिए कल को कोई दोस्त है, कोई महिला या पुरुष है, मान लीजिए कल को कोई दोस्त महिला या पुरुष है, हमें बैठने के लिए हम बोलता है कि हमें कि जो है आपके साथ ही bike पे जाना है, या फिर आपने किसी दोस्त को ले जाने का मन बना लिया कि रोज़ हम मेरे साथ जाएगा, तो उसके अंदर सीटिंग ज़रूर देखना है कि सीटिंग कैसी है। सीटिंग अच्छी होनी चाहिए क्योंकि हमें जो है रोज़ मीडियम रेंज तक जाना है और आना है। और इसके अंदर सबसे ख़ास पॉइंट जो ज़्यादातर बंदे ध्यान नहीं देते हैं, इसके अंदर जो सीटिंग होती है वो अच्छी होनी चाहिए। क्यों? देखिए, अब हम क्या हैं, रोज़मर्रा की ज़िंदगी ज़िंदगी में व्यस्त रहते हैं तो कई बार कुछ ना कुछ इमरजेंसी होती रहती है। मान लीजिए कुछ इमरजेंसी में किसी bike को bike लेके जानी है, तो ये ना हो कि ऐसा खर्चा ज़्यादा हो या फिर उसका सर्विस कॉस्ट ज़्यादा आ रहा है। और दूसरी बात, कभी हमारी माताजी उस bike पे बैठ रही है या फिर हमारे पिताजी जो बुज़ुर्ग हैं उस bike पे बैठ रहे हैं, तो बैठने में थोड़ा ओड फील हो रहा है या फिर बैठने में दिक्कत हो रही है। जैसे स्पोर्ट्स बाइकों की जो सीट होती है उस पर आप बिठा रहे हैं और कई बार इमरजेंसी आ गई तो पास में हॉस्पिटल है, तीन भी जाना पड़ जा रहा है मान लीजिए कई बार रात में। अब इंडिया है तो इंडिया के हिसाब से ही सोचना पड़ेगा, वैसे तो तीन अलाउड नहीं है bike के ऊपर। कई बार इमरजेंसी आ जाती है, किसी bike को चोट लगी है और दूसरा bike के जो पीछे हमारा बैठा हुआ उसको पकड़ के बैठ रहा है, अगर उस टाइम हम स्पोर्ट्स bike लेते हैं तो उस पर तीन ले जाने में आपको परेशानी होगी। तो वर्क लाइफ क्या है और हमारा जो जीवन क्या है, उसी के हिसाब से हम जो bike को चूज़ करेंगे। नेक्स्ट जो पॉइंट है वो है ए। ए को मैंने अभी जो ब्लैंक रखा है, लास्ट में इसका जवाब दिया जाएगा क्यों ब्लैंक रखा गया है। नेक्स्ट पॉइंट डब्लू है, इसमें हमने कौन सा इन्वेस्ट रखा है, वेस्ट इन्वेस्ट, मतलब कि हमारे पास रुपये ज़्यादा है या फिर हम कह सकते हैं कि हमारी कमाई अच्छी है और जो मैं जो bike लेने जा रहा हूँ, मैं जो ऑटोमोबाइल ख़रीदने जा रहा हूँ, उसको साल डेढ़ साल या दो साल तक ही चलाना है, उसके बाद मुझे सेल कर देना है, बेच देना, फिर दोबारा लेके आना है। तो अगर ऐसे कोई भाई हमारे दोस्त मित्र हैं तो उसमें क्या करेंगे, क्या प्लस हो सकता है? उसके अंदर ये प्लस हो सकता है कि हमें उस bike की रीसेल वैल्यू देखनी है कि वो bike दोबारा बिकेगी भी या नहीं बिकेगी। कई बाइकें होती है बाद में दिखने में बिकने में जो है प्रॉब्लम करती है, उसके मॉडल मार्केट में कम है, रीसेल वैल्यू कम है, उसकी जो है सर्विस जो है उसका पता ही नहीं है, या फिर उसके पार्ट्स लेने जा रहे पार्ट्स मिल नहीं रहा तो उसको कौन ख़रीदेगा। तो अगर आप ऐसा करने की सोच रहे हैं कि bike लेनी है, एक डेढ़ साल चलानी है, फिर दोबारा रीसेल करनी है, तो उसमें इन्वेस्ट करने से पहले ये देख लीजिए उसकी रीसेल वैल्यू है नहीं है, उसका पार्ट्स मिल रहा है नहीं मिल रहा है।
हमने इन्वेस्ट तो कर दिया, कोई बात नहीं, हमें बेचनी भी है, कोई बात नहीं, लेकिन मान लीजिए हमने अस्सी हज़ार में हमने bike ख़रीदी है और एक साल बाद ही वो चालीस की जा रही है या फिर पैंतीस की जा रही है तो वो तो फिर वेस्ट ऑफ़ मनी है। तो उस टाइम रीसेल वैल्यू देखिए, उसका पार्ट्स देखिए, पार्ट्स कहीं मिलेगा नहीं मिलेगा, सर्विस मिलेगी नहीं मिलेगी, उसके बाद ही उस पर जो है इन्वेस्ट कीजिए। देखिए पैसा पैसा होता है, आप उसको चाहे किसी भी तरीके से बहा ले या फिर किसी को दे दे या किसी को दान कर दे, या फिर आपको लॉस प्रॉफिट का पता ही नहीं है, आप वेस्ट किए जा रहे हैं, वो तो अलग बात है। नेक्स्ट पॉइंट है लॉन्ग लाइफ इन्वेस्ट। इसके अंदर कौन सी कैटेगरी की bike रखी गई है? देखिए हम कोई bike ख़रीदने के लिए जा रहे हैं, उसका जो इन्वेस्ट करेंगे हम वो लॉन्ग लाइफ के लिए चाह रहे हैं। जैसे हमारे पिताजी या फिर आपने देखा होगा पड़ोस में किसी अंकल के पास बहुत पुरानी bike है, अभी भी जो bike सही चल रही है। तो लॉन्ग लाइफ इन्वेस्ट के लिए किसी के मान लीजिए हमने फर्स्ट bike ख़रीदी है या फिर उसको लंबे समय तक चलाना है, तो उस bike के अंदर क्या ध्यान देंगे हम? नंबर वन पार्ट्स, उसका पार्ट्स टाइम पे मिल जाए, और दूसरी बात लोकल स्टोर पे भी आपको जो पार्ट्स आसानी से मिल जाए। ये ना हो उसका पार्ट्स लेने के लिए बार बार हम डीलर के पास ही जा रहे हैं, कोई भी छोटा पार्ट ख़राब हो गया तो डीलर के पास ही जा रहे हैं, या फिर देखिए डीलर के पास जाना तो अच्छी बात है क्योंकि पार्ट्स आपको जेन्युइन मिलेगा, लेकिन कई बार हो जाता है इमरजेंसी में या फिर आठ साल छः साल bike चल गए उसके बाद जो है हम डीलर पे जो है नहीं ले जाना चाहते, उसके पार्ट्स आसानी से मिलते रहे। तो कुछ ऐसी bike आपको देखनी जिसके पार्ट्स एवरग्रीन bike जिसको बोलते हैं, जैसे कि आपका स्प्लेंडर हो गया, एवर ग्रीन बाइकों में से आती है वो एक, सबसे ज़्यादा सेल भी होती है हीरो की। हीरो वर्ल्ड के अंदर भी जो है ज़्यादा मोटरसाइकिल बनाने वालों की लिस्ट में कैटेगरी में आता है हीरो। तो हमें ये देखना है कि पार्ट्स टाइम पे मिल जाए, सर्विस उसकी सस्ती हो। अब ये भी देखना जैसे कि सर्विस कॉस्ट सेम सीसी और सेम कॉस्ट की bike की जो है एक कंपनी कम रुपए में कर रही है, दूसरी कंपनी जो है ज़्यादा रुपए ले रही है मेंटेनेंस कॉस्ट। तो उस टाइम हमें ये भी ध्यान रखना है कि मेंटेनेंस कॉस्ट ज़्यादा ना हो। देखिए आप कई बार क्या करते हैं, हम नई नई bike होती है लुक के ऊपर या फिर कह सकते हैं कि ब्रांड के नाम के ऊपर तो चले जाते हैं, बाद में जब साल डेढ़ साल हो जाता है तब हमें फील होता है यार गलत कर दिया ये। तो इन चीज़ों का हमें ध्यान रखना है। Parts, service cost, maintenance. Maintenance जल्दी जल्दी मांग रही है नहीं मांग रही है। देखिए कोई bike जो हमें लॉन्ग लाइफ चलानी है तो ये ध्यान रखेंगे कि जो उसका जो मेंटेनेंस है वो भी सस्ती होनी चाहिए। लास्ट जो पॉइंट मैंने ए को स्किप कर दिया था, तो ए को जो स्किप करने का क्या है, according to your choice invest है।
देखिए, सारी चीज़ मैं ही बताई जाऊँगा, एक तो आपके लिए रखना पड़ेगा ना कि आप किस चीज़ में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, नहीं तो आप बोलेंगे कि यही अपनी बताया जा रहा है, हमारे तो कुछ है नहीं। तो आप अपने हिसाब से भी चॉइस कर सकते हैं कि आपको क्या पसंद है। और वीडियो में जो जानकारी दी गई है थोड़ा सोचिए इसके ऊपर, उसके बाद ही अपने पैसे को इन्वेस्ट कीजिए, क्योंकि मनी मनी होता है। देखिए, मनी मनी होता है, आपको किसी भी तरह से उसको खर्च कर लीजिए या फिर उसको रख लीजिए, एक ही बात है। अगर आप उसको बचा के रखते हैं तो आपको जो है फ्यूचर में कभी न कभी ज़रूर वो आपको फ़ायदा देगा, या फिर आप उसको बहा दे रहे हैं, दान दे रहे हैं तो और अच्छी बात है। लेकिन कभी भी आप इन्वेस्ट करते हैं तो लॉस्ट और प्रॉफिट ज़रूर सोचते हैं कि क्या होगा क्या नहीं होगा। तो इस वीडियो में जो जानकारी दी गई है अगर आपको अच्छी लगती है तो इसको लाइक करें। और एक जो पॉइंट हमने स्किप कर दिया था ए, तो उसका कमेंट जो है आप अपने कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर भेजिए कि आपको जो है कौन सी bike आपको पसंद है, या फिर आप कौन सी bike लेने वाले हैं, या फिर आप कभी फ्यूचर में लेंगे तो आप कौन सी bike लेंगे, या फिर आपका कोई क्वेश्चन है अगर ये मैं bike लेता हूँ तो क्या होगा, इसकी सर्विस कॉस्ट लगभग कितनी आएगी, तो उसका जवाब दिया जाएगा। आज के लिए बस इतना ही। Thank you हमारी वीडियो से जुड़े रहिए।